नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है open interest के ऊपर। जैसे कि मैंने मेरे जो Telegram है उसमें मैंने कल भी शेयर किया था और आज यहाँ पे मैंने पोल रन किया था। वहाँ पे पूछा था कि क्या आपको open interest में समझना है, क्योंकि मैंने जो कल थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल short किया था वो क्या किया था, और मैं अगर जब मार्केट स्टार्ट होता है तो मैं कैसे open interest देखता हूँ। तो वहाँ पे 98% लोगों ने बोला कि हाँ मुझे एक हम लोगों को एक छोटा सा वीडियो चाहिए open interest में। तो वो इस वीडियो में हम पूरा ये कवर करेंगे कि स्टार्ट मार्केट होता है तो मैं कैसे करता हूँ, फिर स्ट्राइक कैसे चूज़ करता हूँ और फिर short कैसे करता हूँ। दोस्तों दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर वीडियो एंड कंटेंट अच्छा लगता है तो like ज़रूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। तो शुरू करते हैं यहाँ पे फ्यूचर open interest से। तो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे ichart, वो एक पेड वर्जन है। पर अगर आपने पहले मेरा वीडियो देखा होगा तो वहाँ पे मैंने आप लोगों को ये वेबसाइट बताया था जहाँ पे फ्री है कि आप ये जो वेबसाइट है वहाँ से open interest आपको यहाँ पे मल्टीपल स्ट्राइक का भी मिल सकता है, nifty फ्यूचर और वो सब आपको यहाँ पे long short के हिसाब से मिल सकता है। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो एंड ऑफ द वीडियो में वो लिंक शेयर कर दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हो। और ये जो वेबसाइट है बहुत ही अच्छी है दोस्तों, मैं इसका प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, पर मुझे अच्छा लगा था क्योंकि काफ़ी लोग पे नहीं कर सकते तो मैंने ये शेयर किया था दोस्तों। तो फर्स्ट क्या, मैं इसी पे आपको समझाता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि पेड में भी सेम रहता है और इसमें भी सेम ही है। हो सकता है डिले टेन टू फिफ्टीन सेकंड या मे बी मैक्स वन मिनट होगा, पर हम जो ट्रेडर है वो हम हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेड नहीं करते, तो हमारे लिए एक मिनट मान सकते हैं कि चलो हाँ वन मिनट डिले है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें स्टार्ट जब दिन शुरू होता है मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये पंद्रह मिनट के रखता हूँ। अगर मार्केट ज़्यादा वॉलेटाइल है तो मैं इसको यहाँ पे चेंज करके फाइव मिनट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पंद्रह मिनट रख दिया था। तो यहाँ पे क्या होता था, फर्स्ट जब मार्केट स्टार्ट हुआ ना सिक्स ट्वेंटी फोर, कभी भी मार्केट में आपको जंप नहीं करना है स्टार्टिंग में, अनलेस एंड अनटिल आपका जो प्री स्टडी रहता है और उसके हिसाब से मार्केट चलता है तो ही करने का, नहीं तो वेट करने का एटलीस्ट नाइन फोर्टी फाइव तक। तो यहाँ पे फर्स्ट पंद्रह मिनट में आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि short कवरिंग आया और वो जो यहाँ से प्राइस था मूव होके आ गया सिक्स नाइन्टी वन। नाइन फोर्टी फाइव देखोगे तो यहाँ पे डेटा यहाँ पे हो, होने लगा चेंज, क्योंकि उस दिन क्या था कि सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे कॉल short हुआ था, तो हायर चांस था कि वहाँ से मार्केट रिवर्स आना चाहिए और वहाँ से फिर रिवर्स आना चालू हुआ था। तो short कवरिंग हुआ, फिर यहाँ पे क्या हुआ, short बिल्डअप हुआ। तो जो पहले short कवरिंग हो चुका था फिर यहाँ पे short बिल्डअप हुआ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो अमाउंट ऑफ open interest है वो देखो, फर्स्ट कितना था सेवनटीन थ्री फिफ्टी, यहाँ पे काफ़ी लोगों का स्टॉप लॉस कटा होगा। सेकंड Four lakh seventy eight thousand. फिर यहाँ पे long unwinding हुआ, फिर short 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 until कहाँ तक 583, यानी कि जहाँ से short चालू हुआ 100 पॉइंट उन्होंने नीचे ला दिया मार्केट। अब फिर यहाँ से क्या होता है कि जिनका पहले short हुआ था प्रॉफिट भी बुक होता है। कुछ लोग को लगता है कि अभी सपोर्ट पे आया 600 बाय करो, तो यहाँ से कुछ लोगों ने बाय किया वन लाख एटीन। पर यहाँ पे नोटिस हमें करना है कि प्राइस इतना मूव नहीं हो रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे हमें बाय नहीं था। फिर कंटिन्यू आप देखो सेकंड short आ गया, फिर से long बाय प्राइस मूव नहीं है, यानी कि जब मार्केट short हो रहा है तो जो ओ आई यहाँ पे बढ़ रहा है उस हिसाब से प्राइस भी गिर रहा है। पर जब मार्केट में यहाँ पे long बिल्डअप हो रहा है तो प्राइस नहीं बढ़ रहा है। तो यानी भी हो सकता है कि यहाँ पे जो रिटेल इन्वेस्टर है वो इन्वॉल्व हुए हैं और उन्होंने यहाँ पे long बिल्डअप करना चालू किया है, पर short यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा बन रहा था। तो आप ऑल द वे देख सकते हो यहाँ पे कंटिन्यू ये एक short बिल्डअप है और एट द एंड यहाँ पे आपको short कवरिंग देखने को मिला था जो करीबन 527 के आसपास है यहाँ पे। फिर ये long buildup, long buildup, short covering, short covering, long unwinding करके 500 के आसपास मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया था। जो मैं ichart में मेरे यहाँ पे एक बेनिफिट क्या रहता है कि मैं एक वीवैप है वो आप आपके जो सॉफ्टवेयर है उसमें भी आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे सिमिलर ही डेटा आपको देखने को मिलेगा जो मैंने अभी आपको फ्री वर्जन में दिखाया। 17350 है, यहाँ पे भी आपको 17350 ही मिलेगा। तो यहाँ पे क्या था कि जब short बिल्डअप हुआ था तब इसका वीवैप था 679 दोस्तों। ये अगर यहाँ पे आप हाईलाइट कर दो तो आपको यहाँ पे पता चलेगा ये क्या था यहाँ का वीवैप। उस टाइम पे प्राइस क्या चल रहा था, डे लो ये रहा है प्राइस, यानी कि इसने जब short बिल्डअप चालू हुआ यहाँ पे four lakh seventy five thousand. ये आपको नोटिस करना होता है कि हाईएस्ट यहाँ पे अगर पहले ही 15-20 मिनट में बन जाता है कोई भी यहाँ पे open interest, उस टाइम का आपको वीवैप, उस टाइम का प्राइस आपको यहाँ पे एक नोट डाउन करके रखना है। जब तक ये इस लेवल के नीचे है हमें बाय नहीं करना है, short करना ना करना आपके है, पर आइडियल रहेगा कि अगर आप कॉल short करते हो छोटा सा रिस्क लेके तो भी आपको प्रॉफिट मिल सकता है। स्पेशली अगर आप वेनसडे और थर्सडे करते हो तो काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे अभी ये आपको प्राइस देख रहे हो तो कंटिन्यू देखोगे ये वीवैप के नीचे ही यहाँ पे ट्रेड करता रहा। जब भी आप देखोगे यहाँ पे ये आप प्राइस नोटिस करो, प्राइस इसका ये वीवैप ऑल द वे यहाँ पे डाउन आ रहा है। अभी इसको हम आगे देखते हैं यहाँ पे कहाँ तक, तो जब तक हम यहाँ पे क्लोजिंग हुए आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि कंटिन्यू ये वीवैप के नीचे ही चलता रहा है। तो ये एक आइडियल यहाँ पे सिचुएशन था कि कॉल जिन्होंने short किया है वो बिंदास यहाँ पे पैसा बनाया था।
और यहाँ पे जिन्होंने फ्यूचर short किया है उनका भी पैसा अच्छा बना होगा। तो आपको अगर आई ichart यूज़ करते हो तो एक बेनिफिट रहता है, आपके पास वीवेप रहता है, डे हाई रहता है एंड डे लो। तो यहाँ पे अगर आपने short किया है तो आपका स्टॉप लॉस रहता है करीबन ये डे हाई के ऊपर। तो आपको मॉनिटर करना है, यहाँ पे फ्रेश लो लगा, फ्रेश लो लगा, तो आपको फिर यहाँ पे आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी बनता जाएगा वीवेप के ऊपर पाँच पॉइंट। तो जितना नीचे जाएगा आप उसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करते जाओगे और आपका यहाँ पे एक अच्छा सा मूवमेंट मिलेगा। दूसरा, अगर ग्राफ के हिसाब से देखते हो तो ये है 17,500 का कॉल एंड पुट। तो यहाँ पे दे जब दिन स्टार्ट हुआ तब open interest इस लेवल पे था, प्राइस यहाँ पे था। ये जो ग्रीन लाइन है वो एवरेज प्राइस है। तो यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे मार्केट ने इस लेवल पे यानी नाइन नाइन थर्टी सिक्स से आप देखोगे कंटिन्यू राइज होना चालू हुआ, यानी भी यानी कि कॉल में short बढ़ना चालू हुआ, प्राइस यहाँ पे बिलो एवरेज प्राइस आया और यहाँ से कंटिन्यू उसका आप ओ आई देखोगे राइज हो रहा है और प्राइस इसका फॉल हो रहा है। आइडियल आप देख सकते हो स्टॉप लॉस आपका आपका रहता है यहाँ पे, ये जो at the money sorry ATP है उसका जो वहाँ पे ऑपोजिट आपको पुट में देखने को मिल रहा है। इनिशियली क्या था यहाँ पे open interest तो यहाँ पे पहले से बढ़ा, open interest बढ़ा था पर यहाँ पे प्राइस भी बढ़ना चालू हुआ, यानी कि यहाँ पे फ्रेश पुट long किया गया है, short नहीं किया गया था। तो आपको यहाँ पे कहाँ तक मिलेगा, इस लेवल तक। जब इसके नीचे इसने ब्रेक किया, ओआई जब यहाँ पे कम होने लगा था तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आया था और उसके बाद में यहाँ पे फिर short बनने लगा और प्राइस कहीं पे क्लोज हुआ एट द मनी के आसपास पुट में। तो ये एक अच्छा सा सेटअप रहता है। अगर हम यहाँ पे 37,500 देखते हैं, मैं यहाँ पे भी आपको दिखा दूँ कि फ्री में भी आप देख सकते हो। तो ऑप्शन में जाओगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, आ, आपको प्राइस देखना है, प्राइस वर्सेस ओ आई। मैं यहाँ पे कर देता हूँ nifty बैंक और 37,500 जो हमारा स्ट्राइक था। ओके, सिमिलर जो मैंने आपको ichart में दिखाया, मैं आपको यहाँ पे banknifty का दिखाता हूँ। उसके पहले मैं यहाँ पे आपको दो जो मेरा स्क्रीनशॉट था मैंने जो ग्रुप में शेयर किया था वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जब मेरा ग्रुप है जो एस जी ऑप्शन है, वहाँ पे मैंने उन लोगों को ये फ़ोटो शेयर किया था और वहाँ पे बताया था कि 280 जो है वो ब्रेक नहीं करता है तो हमें यहाँ पे short मिलेगा, बहुत ही अच्छा मिलेगा। अगर आपको नोट डाउन करना है तो मैंने मैंने बोला था कि नाइन टू ट्वेंटी फाइव भी आप नोट डाउन करके रख सकते हो, उसके नीचे भी काफ़ी अच्छा सा एक short यहाँ पे आपको मिलेगा। दूसरा यहाँ पे क्या था कि यहाँ पे भी आप देख सकते हो मेरा ये फ्रेंड है, उसने भी मुझे पूछा था, मैंने बोला 280 ब्रेक नहीं किया तो पॉसिबल है ज़ीरो हो जाएगा, और उसने भी काफ़ी अच्छा सा पैसा वहाँ पे बनाया था। जब उन्होंने short कर दिया तो short हमारा कौन से लेवल पे था, जब ये यहाँ पे रिजेक्शन बना था। ये रिजेक्शन होने के बाद में उसने लो करीबन लगाया 120 का।
तब मेरा यहाँ पे जो एसएल था वो मैंने यहाँ पे उन लोगों को बोला कि ट्रेल करके 212 कर देना। तो इस जगह पे 212 का आप देखोगे ये जो स्पाइक आया था यहाँ पे जो हाई है 211.75, 25 पैसे से एसएल हिट नहीं हुआ और ये जाके हो गया फिर यहाँ पे ज़ीरो। तो अब वापस हम यहाँ पे चलते हैं चार्ट पे। तो कॉल प्राइस वर्सेस यहाँ पे ओ आई है, तो यहाँ पे मैंने 37,500 का लगा हुआ है। तो 37,500 ही क्यों आपके दिमाग में आएगा? तो वहाँ पे क्यों? क्योंकि आपको पता है दोस्तों कि जो उस दिन, उसके एक दिन पहले काफ़ी टाइम हमने कंसोलिडेट किया था 37,500 पे। मार्केट खुला कहाँ पे? 37,800 के आसपास, गया कहाँ पे? 38 के आसपास फ्यूचर में। वो एक रेजिस्टेंस है, तो डेफिनेटली वहाँ से उसको वापस आना है। और 37,500 में स्टार्ट से ही यहाँ पे शॉर्ट होने लगा था, तो एक यहाँ पे हायर चांस था कि वो यहाँ पे नीचे आएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है इसका ओ आई, ये है प्राइस। तो जैसे ही आप मॉर्निंग में देखोगे जो हाई लगाया था उसको उसने सेकंड टाइम में अटेम्प्ट किया, पर वहाँ पे हाई हाई की साइड नहीं गया, पर यहाँ पे ये open interest यहाँ पे बढ़ने लगा था। तो यहाँ पे in the money open interest बढ़ रहा था, तो हायर चांस है कि प्राइस नीचे। मैं यहाँ पे क्या वेट किया था कि मुझे यहाँ पे जो एवरेज प्राइस था उसके नीचे शॉर्ट करना था, और फिर वहाँ पे एक अच्छा सा मौका मिल गया। और फिर वहाँ पे पहला शॉर्ट हमारा था वो करीबन 300 के आसपास था, उसमें हमने 300 के सॉरी 330 के आसपास था, 300 पे हमने प्रॉफिट बुक किया। सेकंड हमारा शॉर्ट बना 280 के बाद में। तो फिर यहाँ पे आप देखोगे कंटिन्यू राइज हो रहा है। अगर आप ये चार्ट फॉलो करते हो तो आपके लिए बेस्ट कौन सा रहता है कि जब ओ आई और प्राइस लाइन को क्रॉस करता है आपका शॉर्ट यहाँ पे अच्छा बनता है। तो आप देखोगे प्राइस था 188, ओ आई ने क्रॉस कर दिया तो प्राइस का, तो फिर आपको यहाँ पे नीचे पर आपको ज़ीरो तक लेके जा सकते हो। अगर आप ichart जो मैं यूज़ करता हूँ मेरा, मैं आपको बताता हूँ मैं कैसे वहाँ पे देखता हूँ। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे हमें जो 37,500 का मैंने यहाँ पे स्ट्राइक लगाया, हिस्टोरिकल प्राइस लिया है आपको समझाने के लिए। तो स्टार्टिंग में अगर यहाँ पे आप देखते हो तो फर्स्ट तो आपको लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो नोटिस करना था हमें कि ये जो प्राइस है यहाँ पे 37,500 इन द मनी है, यानी कि जब वो मार्केट चल रहा था वहाँ से 500 पॉइंट कंटिन्यूस ओ आई यहाँ पे बढ़ रहा है दोस्तों, ओ आई कंटिन्यूस बढ़ रहा है और ये वीवेप के नीचे प्राइस जब ट्रेड कर रहा है आपका शॉर्ट बनता है। तो इस लेवल के आसपास कहीं पे भी आपका शॉर्ट बनना चालू हुआ था। और अगर आप नोटिस करोगे ऑल द वे ये वीवेप के नीचे ही चल रहा था और कंटिन्यूस यहाँ पे राइज हो रहा था ओ आई का। तो एक यहाँ पे सजेस्ट कर रहा था कि आप यहाँ पे शॉर्ट करके जा सकते हो। तो मेरा जो ओ आई का यहाँ पे जो रहता है प्रिडिक्शन, आई मीन यानी रीडिंग, तो ज़्यादातर क्या रहता है मैं इन द मनी देखता हूँ और अगर मार्केट साइडवेज है तो मैं 200 पॉइंट अवे का देखता हूँ। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा, थोड़ा ही सही पर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना। और ये वीडियो में जो आपने सीखा है प्रैक्टिस करना, जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपका ही ट्रेडिंग वहाँ पे इम्प्रूव होगा दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.